फाइनली लगता है हमारी बस आ गई अरे यह तो कोई और नाम है यह तो हमारी बस नहीं है हमारी बस नहीं हुआ है तो हलो अब्रीवान कैसे हैं सब घबराये ने हमको बस मिल चुकी है इंफैक्ट मॉर्निंग हो चुकी है पुरे रात हम स्लीपर क्लास एसी बस में सो चुके हैं आए एक चोटा सा टूर लेते हैं कि कितना स्पेस वता है इस लग्शरी वॉल्वू में और ओवरनाइट ट्रावल करना कितना इजी है यह तफ है तो सीट्स कमफर्टिबल साइस की ह आराम से सो सकते हैं और दोनों सीट्स के ऊपर चाजिंग दी है जिसमें हम अपने चाजिंग के लगा सकते हैं और बल्कुल सीट्स के ऊपर एक लाइट दी है आप में देखा होगा इसमें ब्लू लाइट पुरी रात ओन रहती है यह तोड़ा सा डिस्टरविंग लगा जी जिस अफ पर ब्लाइंड हो जाता है, लेकिन इस अदर ड्लु लाइट है वो इज़ाक तो फोड़ा सा अ स्टरब कर लेती, नायरा को को अधेर में सोने क्या देते हैं, थोड़ा सा अ दिस्टरब होई यह सोने कर लेती, सो कर्टेंस जैसे मैं बता रहे थी, आइल साइट पे और विंडो साइट पे फुली लाइट को ब्लॉक कर देंगे, इसके अलावा दोनों सीट के पीछ में भी सेंटर में भी पार्डिशन कर्टें हैं, अगर किसी को चाहिए तो अपने रिक्वार्मेट के अखॉर्डिंग, कर सकता है, और दोनों सीट सेपरेट हो सकती है, और हमारी अपर बर्थ था, मॉम डैड का बर्थ लोवर बर्थ था, वो मेरे कॉर्ड नहीं कर पाई, और दोनों बर्थ सिमिलर ही थे, और बस में एंटर करते ही एक पानी की बॉटल सब को प्रवाइड़ होगी, लेकिन गार और यहां से आगे का सफर जो की पांच घंटे का रोड ट्रिप है, हम कार के थ्रू एक रेंटर कार के थ्रू कवर करेंगे, और यह पहारी रास्ता होगा, तो आए साथ में चलते हैं और इंजॉय करते हैं इस छोटी सी जैनी को, प्रिज देख पा रहे हैं, यह एक भुटान के लिए रास्ता जा रहा है, जो यहां से सिर्फ तीन मिंटे के डिस्टेंस पे था, और हमारा गैंग टॉप का रास्ते से जाता अलमवा है, क्योंकि पहाड़ है और पहाड़ों में कभी भी ट्राफिक जैम हो सकता है, खासके वह भी जब सीजन हो, यह तूरिस्ट सीजन है, और हमें भीक आफ यह ट्राफिक मिंगने का डाउट है, दैड का ट्रावल मोड अन, एक्दम से मस्ती करते हुए, इंज्वाइ करते हुए, सब का एंटर्टेन्मेंट करते हुए हम लोग जा रहे हैं, टुकांग टॉक, और यह पॉइंट काफी इंट्रेस्टिंग पॉइंट है, क्योंकि यहाँ पे सिक्किम की दो सबसे बड़ी रिवर, तीस्ता और रांगपू, दोनों रिवर्स मिलती हैं, और यह जो डाल्टा सा बन जाता है, यह बहुत फेमस कैंप साइड और राफ्टिंग साइड बन और यहाँ पे हम एंटर कर रहे हैं, सिक्किम स्टेट में, वेस्ट वेंगॉल, पीछे रह गया, और यह फस्ट टाउन है सिक्किम का, अगेन जिसका नाम रिवर के ओकर ही है, रांगपू टाउन प्रफ। प्रफ। टाउन और लंच करके हम सिर्फ चले जा रहे थे तो छोटी सी टी कॉफी ब्रेक लेने के लिए हम रोग एक काफे में रुखे हैं जो की बहुत ही बूरीफुल काफे है और इतना सुन्दर व्यू है यहां से कि हम रुख नहीं पाए अपने आपको और सोचा यहीं रोख लिए जाए अब जब होटेल पहुंचेंगे तब पहुंचेंगे रास्ते का सफर इंजॉय किया जाए सोच यहीं है जाए झाल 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 सबसे इंपोर्टन चीज़ मास्क कमपलसरी है सब को हमेशा मास्क लगा के रखना है जब भी पब्लिक प्लिसेस पे होते हैं जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है अपनी और दूसरों की सेफटी के लिए सैडली कॉलकता में ऐसा कोई स्ट्रिक रूल नहीं है किसी को कमपल्शन नहीं है मास्क पहनने की और हमेशा टैक्सी के अंदर हमारा मास्क अप था और अगर हम कभी मास्क नीचे भी कर ले रहे तो हमारा टैक्सी ड्राइवर हमें रिमाइंड करवा रहा था कि प्लीज मास्क पहन के रखे लेरा का प्यार क्या प्यार है देगा आज के जबाने में सब भुलते थे ये देखो साज बहूत और सचुर कि ये लुड़ क्या हुआ क्या रहा अजय क्या ताल कि व्या प्यूश ये खिर ताल ये एक जो अफे बीड़ को दूआ है OOD है दूया हूा सकती है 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 कई आखने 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 कर दो दाद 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 दिका रूम नाया दाद दाद दिरू इस बाल्कनी बिटुजी बिटुजी इसन मून कुछ सर्दी गरमी मी लगेगी तधाफ कें रिलिएम मुँऔशेश जदेश मेमाशाणीजела धाय-जल, मुटेश, कर दिडि़ा है कि इस डाफ्साणी मुटेशनी आफ्सारफी ई ने माशाला जी किया करें? ये मासालाचाय ये मासाला जड़ है पिल्कुल सर्दी गर्मी नी लगेगी हाई नाइला हाई ये भगमान क्या कर भिया मेरा नाइला को ये भगमान तो कैसी लगी है आपको हमारी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर लेना और अभी हमसे जुड़े रहे है क्योंकि हमने अभी सित्किन एक्सप्राइब क्लोड करना है तब तक के लिए बाबाई टेक केर